हेलो गाइस, यहाँ हम Steno for all YouTube channel के माध्यम से आपको हिंदी इंग्लिश स्टेनोग्राफी की अलग अलग क्लास उपलब्ध कराते आ रहे हैं। यह हमारा इंग्लिश और हिंदी डिक्टेशन का पोर्शन है, जिसमें आज हम आपको हिंदी डिक्टेशन 120 शब्द प्रति मिनट की गति पर उपलब्ध करा रहे हैं, जो कि हमारी ब्रिग बी ग्रेड की परीक्षाएँ हैं। व इसके साथ ही सी ग्रेड के कुछ एग्ज़ाम हैं, जिसमें 120 शब्द प्रति मिनट की गति पर डिक्टेशन लिया जाता है। और जो हमारा UPSC का एग्ज़ाम है, उसमें भी 120 शब्द प्रति मिनट की गति पर डिक्टेशन होता है। सभी 120 शब्द प्रति मिनट के लिए तैयार रहें। 120 शब्द प्रति मिनट की गति के लिए रेडी। मजदूर दिवस पर कार्ल मार्क्स के वैज्ञानिक समाजशास्त्र के सिद्धांतों की व्याख्या करती किताब मार्क्सवाद का अंश। आज समाज में प्रधानता दो श्रेणियाँ हैं। एक वे लोग जो नगरों के सुंदर और स्वस्थ भागों में रहते हैं, जिनका जीवन की आवश्यक वस्तुएँ और सुविधाएँ प्राप्त हैं। दूसरे वे लोग जो नगरों के गंदे भागों और छोटे मकानों में चीथड़ों में लिपटे दिन बिताते हैं, जिनके चेहरों पर थकान के चिन्ह रहते हैं। पहली अवस्था के लोग सब प्रकार के उत्पाद साधनों के मालिक हैं। दूसरी अवस्था के लोगों के पास अपने शरीर से मेहनत करने की शक्ति के अलावा जीवन निर्वाह का कोई और उपाय नहीं है। पहली अवस्था के लोगों को पैदावार या उत्पादन के साधन का मालिक, जमींदार या पूंजीपति कहा जाता है और दूसरी अवस्था के लोगों को साधनहीन किसान या मजदूर। संसार के सभी पूंजीवादी पूंजीवादी देशों में ये दोनों श्रेणियाँ मौजूद हैं। पूंजीपति और या भूमि के मालिक समाज की व्यवस्था चलाते हैं, उसका प्रबंध करते हैं। मजदूर किसान लोग प्रबंध और व्यवस्था के अनुसार काम में लाए जाते हैं। यह बात विचित्र जान पड़ती है कि मेहनत एक श्रेणी करे और लाभ दूसरी श्रेणी उठाए। यह रहस्य समझने के लिए हमें देखना चाहिए कि समाज के उपयोग के पदार्थ के पैदावार और बंटवारा कैसे होता है। यह सभी लोग जानते हैं कि अनाज, मकान, कपड़ा आदि उपयोगी वस्तुएँ तैयार करने के लिए मनुष्य को अपने शरीर से परिश्रम करना पड़ता है। पैदावार का काम व्यक्ति अकेला नहीं कर सकता।
यह बात न केवल मिलों से तैयार होने वाले सामान की बाबत है, बल्कि हल बैल से की जाने वाली खेती किसानी के संबंध में भी यही बात है। किसी मनुष्य या श्रेणी का समाज में क्या स्थान है, उसका दूसरे मनुष्य या श्रेणियों से क्या नाता है, यह इस बात से निश्चय होता है कि पैदावार के साधनों से उस मनुष्य या श्रेणी का क्या संबंध है। पैदावार के सिलसिले में जितने मनुष्य एक सी अवस्था में काम करते हैं, वे प्रायः एक ही ढंग से रहते भी हैं और उनकी एक बिरादरी श्रेणी बन जाती है। पैदावार से इस श्रेणी का जिस प्रकार का संबंध होता है, समाज में वैसी ही उसकी स्थिति रहती है। यदि एक श्रेणी पैदावार के साधनों की मालिक है तो इन साधनों के साथ काम में लगाई जाने वाली श्रेणी पर भी उसका शासन होगा। जो श्रेणी पैदावार के साधनों की मालिक नहीं, उसे अपनी श्रेणी से पदार्थ तैयार करने के बाद पैदावार का केवल उतना भाग मिलेगा जितना कि साधनों की मालिक श्रेणी देना चाहेगी। साधनों की मालिक श्रेणी सदा ही मेहनत करने वाली श्रेणी से मेहनत कराकर पैदावार का अधिक से अधिक भाग अपने पास रखने की कोशिश करती है। अपने जीवन निर्वाह के लिए मेहनत करने वाली श्रेणी को भी इन पदार्थों की आवश्यकता है। इस प्रश्न पर इन दोनों श्रेणियों में संघर्ष चलता रहता है। यह तनातनी ही श्रेणियों में बटे मनुष्य समाज की आर्थिक व्यवस्था के परिवर्तनों और विकास की कहानी है। जब तक पैदावार के साधन छोटे छोटे और मामूली थे, उनके कारण होने वाला श्रेणियों का भेद भी मामूली था। जब यह साधन बहुत उन्नत हो गए तो श्रेणियों के भेद भेद ने बहुत उग्र रूप धारण कर लिया। पैदावार के काम से संबंध रखने वाली इन दोनों श्रेणियों के भेद बढ़ते बढ़ते अब एक ऐतिहासिक अवस्था में पहुँच गए हैं कि श्रेणियों का यह भेद और परस्पर विरोध पैदावार के मार्ग में अड़चन बनने लगा है। अर्थात एक श्रेणी के पैदावार के साधनों और पैदावार की मालिक बनकर मुनाफे के रूप में पैदावार का बहुत बड़ा भाग हथिया लेने से दूसरी मेहनत करने वाली श्रेणी पैदावार का अपना भाग खर्च नहीं कर पाती। इस कारण मेहनत करने वाली श्रेणी का जीवन और समाज में आगे पैदावार का क्रम दोनों असंभव हो गया है।
मार्क्सवाद कहता है कि ऐसी अवस्था में इस संबंध को बदलने की ज़रूरत है। समाज में इन श्रेणियों के संबंधों का बदलना ही क्रांति है। पूंजीवादी श्रेणी और उनके सहायक अपने अधिकारियों और अधिकारों की रक्षा करने के लिए लगे रहते हैं कि समाज की वर्तमान अवस्था बिल्कुल स्वाभाविक और प्राकृतिक नियमों के अनुसार चालू है। यह नियम बदल देने से समाज का नाश हो जाएगा, जबकि मार्क्सवाद का सिद्धांत है कि समाज के नियम और सिद्धांत उसकी अवस्था और परिस्थिति के अनुसार बदलते रहे हैं और जब भी आवश्यकता अनुसार बदल जाना चाहिए। ज़िंदगी को भरपूर जीने वाले और हर क्षण मौज में रहने वाले ऋषि कपूर जाते जाते भी अस्पताल के लिए डॉक्टर और नर्स को हंसाते गुदगुदाते रहे। कपूर एंड सन्स के दादाजी की तरह उनके पिता राज कपूर ने 50 साल पहले मेरा नाम जोकर में कहा था, the show must gone on. बेटे ने इस सूत्र वाक्य को सचमुच चरितार्थ कर दिया। पिछले लगभग दो साल से कैंसर की पीड़ा से जूझने वाले कभी उनका निराशाजनक ट्वीट या संदेश नहीं आया। पिछले दिसंबर से इलाज के बाद अमेरिका से लौटे तो यह कहते हुए कि रुकूँगा नहीं, काम करता रहूँगा, उन्होंने ऐसा करना शुरू भी कर दिया था। ऋषि कपूर का इस दुनिया से चला जाना वास्तव में भारतीय सिनेमा की मजबूत बुनियादी से एक ज़रूरी ईंट का सरक जाना है। वह हिंदी सिनेमा की कम से कम तीन चार पीढ़ियों के बीच एक सशक्त सेतु की तरह थे। बेहद खुशनुमा और सदा सक्रिय, जित जितने पारंपरिक उतने ही आधुनिक, जितने गंभीर उतने ही दिलखंड, जितने लोकधर्मी उतने ही प्रयोगधर्मी। अपने दादा पृथ्वीराज कपूर और पापा राज कपूर की दुनिया से खाद पानी लेकर नई दुनिया के लिए तत्पर रहने वाले ऋषि कपूर को भूलना नामुमकिन है। भारतीय सिनेमा में उनकी छवि एक ऐसे चमक चमकदार प्रेमी के रूप में रही जिसने देश के देश की कम से कम तीन पीढ़ियों के प्रेमियों को प्रेरित किया। राजेश खन्ना के सुपर स्टार दौर की स्नेहिल पुकार से होकर नब्बे निकले बॉबी के प्रेमी ने न केवल एंग्री यंग मैन के दशक को पार किया, बल्कि समानांतर श्रेणी सिनेमा के खुरदरे आक्रोश भरे दशक में भी पार पहुँच गए। यह उनकी अभिनय प्रतिभा और अथक प्रेम की छवि का ही प्रताप था कि उन्नीस में वह दीवाना में सोचने, सोचेंगे तुम्हें प्यार करेंगे कि नहीं गाते नज़र आए और दर्शकों ने उन्हें हाथों हाथ लिया। हिंदी सिनेमा के रुपहले पर्दे पर उनके जैसा आधुनिक प्रेमी दूसरा कोई नहीं। 1970 में मेरा नाम जोकर जैसी बेमिसाल फ़िल्म से शुरू हुआ यह किशोर प्रेमी उन्नीस सौ सत्तानवे में कौन सच्चा और कौन झूठा पर आकर ही थमा, पर दूसरा एक से एक प्यारी भूमिकाओं में उतर गया। ऋषि कपूर प्रेम को पर्दे पर उतारने का जुनून रखने वाले अभिनेताओं के लिए हमेशा एक स्कूल की तरह रहेंगे। हाथ में गिटार हो या डफली, शायद ही कोई वैसा बजाता दिखेगा जैसा ऋषि कपूर दिखते थे। एक प्रेमी के रूप में उनके स्मार्टनेस हमेशा सीखने योग्य रहेगी। न जाने कितनी अभिनेत्रियों को उनके साथ फ़िल्मों में कदम रखने का मौका मिला। यह भी अनुकरणीय है कि ज़िंदगी में उनका पहला और आखिरी प्यार नीतू सिंह ही रहीं। 1970 में से शुरू हुई उनकी फ़िल्म करियर से शायद ही कुछ वर्ष ऐसे बीते जिनमें उनकी एकाधिक फ़िल्में प्रदर्शित नहीं हुई। खूब काम करते थे, दिन रात काम करने का मद्दा था। अभिनय के अलावा कोई दूसरा कला उन्हें नहीं भाई। एक अफसोस उनके प्रेमियों को ज़रूर रहा कि पिता राज कपूर द्वारा स्थापित आर के फिल्म्स को वह आगे नहीं बढ़ा पाए। अपने स्तर पर आ अब लौट चलें जैसी फ़िल्म निर्देशित करने वाले ऋषि कपूर को कभी यह गुमान नहीं था कि। यह हमारा 120 शब्द प्रति मिनट की गति पर डिक्टेशन समाप्त हुआ है। सभी लिप्यांतरण।